दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि February में सिर्फ 28 दिन ही क्यों होते हैं? बाकी महीनों के मुकाबले सबसे कम दिन February में ही क्यों? दिनों की ये कमी calendar के महीनों का ऐसा विचित्र व्यवहार मॉडर्न संस्कृति की तरह रोमन्स की गलती है। यहाँ जानिए February में 28 दिन क्यों होते हैं, सिवाय इसके कि कब नहीं। रोमुलस शायद माइथोलॉजिकल, शायद वास्तविक में फाउंडर और रोम के पहले राजा को त्योहारों, दावतों, सेना समारोह और धार्मिक समारोह की बढ़ती संख्या के साथ एक समस्या थी। उन सभी को ऑर्गेनाइज करने के लिए रोमन्स को एक calendar की आवश्यकता थी। पुराने एस्ट्रोनॉमर्स के पास पहले से ही दो इक्विनॉक्सेस के बीच के समय की सटीक कैलकुलेशन थी, लेकिन प्रकृति ने समय बीतने को ट्रैक करने के लिए लोगों को आकाश में एक अच्छा आसान पाई चार्ट दिया था। इतनी जल्दी रोम कई अन्य संस्कृतियों की तरह एक चंद्र यानी लूनर calendar का काम करता था। रोमुलस के रिपब्लिक calendar में 30 या 31 दिनों के 10 महीने थे, जो मार्च में शुरू हुआ और दिसंबर में समाप्त हुआ, और हम आज भी उस calendar के निशान देख सकते हैं। समस्या यह थी कि वह साल चार ऋतुओं से कुछ दिन कम था। रोमन इतने व्यस्त थे कि सर्दियों के दौरान उन इकसठ और एक चौथाई एक्स्ट्रा दिनों को गिनने की उन्होंने तकलीफ नहीं उठाई। वे वसंत इक्विनॉक्स से पहले एक चंद्रमा पर अगले साल की शुरुआत करते हैं। ये असलियत में एक खराब सिस्टम नहीं है, जब तक आपको यह पता लगाने की जरूरत नहीं है कि यह दिसंबर और मार्च के बीच कौन सा दिन है। तो रोम के दूसरे राजा नुमा पॉम्पिलियस ने कुछ और कोशिश की। प्राचीन रोम में सम संख्याएं यानी कि इवन नंबर अपशकुन थे, इसीलिए नुमा ने सभी सम संख्या वाले महीनों में से एक दिन हटाकर और लूना के लिए पागल होकर शुरुआत की। नुमा चाहता था कि उसका calendar चंद्रमा के बारह चक्रों को कवर करे, लेकिन वह एक इवन नंबर होता, इसीलिए उसने अपने वर्ष को 355 तक राउंड ऑफ कर दिया। नुमा ने बचे हुए दिनों को दो महीने में बांट दिया और उन्हें वर्ष के अंत तक पैक कर दिया। इस तरह February को 28 दिन हो गए। हाँ, यह एक इवन नंबर है, लेकिन चूंकि महीना स्पिरिचुअल शुद्धि के लिए समर्पित था, इसीलिए रोमन्स ने उसे इग्नोर कर दिया। लेकिन रोमन चाहे जितने शक्तिशाली रहे हों, वे ब्रह्मांड के नियमों को नहीं बदल सकते थे, और इनमें से कोई भी calendar हमें सूर्य की परिक्रमा करने में लगने वाले समय के करीब नहीं जोड़ता है। कुछ सालों के बाद ऋतुएं या सीजन्स महीने के साथ समाप्त हो जाते हैं, और आश्चर्य ये है कि ये वो जगह है जहां यह और भी अजीब हो जाता है। देखिए, February असल में पहले 23 दिनों के दो हिस्सों में और बाकी हर साल दो हिस्सों में बढ़ जाती थी। नुमा का अंधविश्वासी calendar 10 दिनों से कुछ अधिक समय तक ऋतुओं के हिसाब से लाइन में नहीं होगा, इसीलिए हर दूसरे साल February के आखिरी कुछ दिनों को नजरअंदाज कर दिया गया और 23 या 24 February के बाद 27 दिन का लीप महीना जोड़ा गया। इस तरह हर चार साल में औसतन तीन सौ छाछठ और सवा दिन हो जाएगा, जो अभी भी बहुत अधिक दिन है, लेकिन हम वहां पहुंच रहे हैं। चूंकि लूनर और सोलर calendar हर साल 19 साल में केवल लाइन अप होते हैं, इसीलिए यह सिस्टम काम कर सकता है। बस घड़ी को रीसेट करने के लिए लगातार मौसमी चक्र को बनाए रखने के लिए पर्याप्त लीप महीनों को जोड़ने की आवश्यकता होती है। फिर भी लीप महीनों का जोड़ हमेशा मजबूती से नहीं किया गया था। राजनेता या तो कार्यालय में अपने खुद के समय को बढ़ाने के लिए या अपने विरोधियों को कार्यालय से हटाने के लिए ऐसे लीप महीनों के बारे में भूल जाएँगे या सक्रिय रूप से तलाश करेंगे। संघर्ष के समय में रोमन अक्सर पूरे एक दशक तक लीप महीने के बारे में भूल जाते थे। जब Julius Caesar ने पदभार संभाला, तब तक चीज़ें बहुत उलझी हुई थी। सीजर ने इजिप्ट में बहुत समय बिताया था, जहां तीन सौ पैंसठ दिनों के calendar बहुत लोकप्रिय थे। इसीलिए छियालीस बीसी में उन्होंने रोम के चंद्र calendar को नदी में बहा दिया और एक सौर यानी सोलर calendar स्थापित किया। जनवरी और February को पहले ही वर्ष की शुरुआत में प्लेस कर दिया गया था और सीजर ने कुल तीन सौ पैंसठ प्राप्त करने के लिए अलग अलग महीनों में 10 दिन जोड़े। और चूँकि एक वर्ष तीन सौ पैंसठ दिनों से थोड़ा अधिक लंबा होता है, इसीलिए जूलियस ने हर चार साल में एक लीप दिवस जोड़ा, सिवाय इसके कि उन्होंने इसे 23 February के बाद महीने के ठीक बीच में डाला। ज़ाहिर है, February calendar का सिर्फ़ कचरा ढेर है। calendar और अन्य चीज़ों को सुधारने के उनके सभी कार्यों के लिए वर्ष के सातवें और आठवें महीने का नाम जूलियस और उसके उत्तराधिकारी के नाम पर रखा गया। ऑगस्टस सीजर इस तथ्य के बावजूद कि पोप ग्रेगरी को 1500 वर्षों में इसे फिर से एडजस्ट करना होगा, लेकिन यह एक अलग दिन या महीने की कहानी है। जिज्ञासु बने और ऐसी ही इंटरेस्टिंग टॉपिक्स की जानकारी के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें।